हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल डियर Guruji. तो आज की इस क्लास में फ्रेंड्स हम डिस्कस करने वाले हैं आपके B.Ed Entrance Exam के लिए जीके और जीएस के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तो फ्रेंड्स आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप सब लोग क्लास को अपने सपोर्ट करें, क्लास को शेयर करें। इसके अलावा अगर आपने हमारा मोबाइल एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं किया है तो यूट्यूब सॉरी प्ले स्टोर से जा कर के आप डियर Guruji ऑफिशियल सर्च करेंगे और आपको हमारा एप्लीकेशन मिल जाएगा। उसको आप लोग इंस्टॉल कर लें। उसमें हमने पेड कोर्सेज, ठीक है, टेस्ट सीरीज, वीडियो लेक्चर्स, सब कुछ उसमें आपको प्रोवाइड किया गया है। तो आप लोग प्ले स्टोर से जाके हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल ज़रूर करें, ठीक है। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो अगर आपको क्लास अच्छी लगे, पसंद आए तो लाइक कीजिए, बट इससे पहले आप सब लोग अपने क्लास को मिल के शेयर करें। चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास को फ्रेंड्स और देखते हैं आपका पहला क्वेश्चन।
तो फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन है कि ध्वनि की तीव्रता का एसआई मात्रक क्या है? What is the SI unit of intensity of sound? Decibel, newton, hertz या टेस्ला? तो ध्वनि की तीव्रता का एसआई मात्रक क्या है, कमेंट करें। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, डेसिबल। तो ध्वनि की तीव्रता का एसआई मात्रक क्या होता है? डेसिबल होता है। इसके अलावा न्यूटन, न्यूटन क्या होता है? न्यूटन जो है बल का मात्रक होता है, ठीक है। हर्ट्ज, हर्ट्ज किसका मात्रक होता है? तो हर्ट्ज हमारा आवृत्ति का मात्रक होता है, याद रखेंगे। और टेस्ला किसका मात्रक होता है? तो टेस्ला जो है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होता है। आगे समझ में, मैं रिपीट कर दे रहा हूं एक बार। ध्वनि की तीव्रता का एसआई मात्रक क्या होता है? डेसिबल। न्यूटन किसका होता है? न्यूटन बल का होता है। हर्ट्ज किसका होता है? तो हर्ट्ज हमारा आवृत्ति का मात्रक होता है। और टेस्ला जो है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का एसआई मात्रक होता है। आगे समझ में, चलिए अगला क्वेश्चन है आपका कि नीले तथा हरे रंग के मिश्रण से कौन सा रंग प्राप्त होता है? Which colour is obtained by mixing blue and green? Option है आपके सियान, भूरा, काला या बैंगनी। कमेंट करें फटाफट से। चलिए अच्छा क्वेश्चन है, बात करते हैं इस क्वेश्चन के राइट आंसर की। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सियान। तो नीले तथा हरे रंग के मिश्रण से सियान जो है रंग प्राप्त होता है। अगर आपसे पूछे कि लाल और नीला और पीला रंग के मिश्रण से कौन सा रंग प्राप्त होगा, तो भूरा रंग प्राप्त होता है। ओके, काला रंग किससे प्राप्त हो रखेंगे कि कौन कौन से प्राथमिक रंग होते हैं। ये पूछता है एग्जाम में कि कौन कौन से प्राथमिक रंग होते हैं। देखिए रेड यानी कि लाल, हरा, ग्रीन, ठीक है, और नीला यानी कि ब्लू, ठीक है। तो आर जी बी ये याद रखेंगे, रेड, ग्रीन और ब्लू यानी कि लाल, हरा और नीला, ये प्राथमिक रंग होते हैं। इसके अलावा इनको जो है मूल रंग भी बोलते हैं, याद रखेंगे, इनको मूल रंग भी, रंग भी बोलते हैं, इनको लाल, हरा और नीला को। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने देखते हैं फटाफट से। अपने क्लास को शेयर कीजिएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि संगणक या कंप्यूटर शब्दावली में एफटीपी का आज संक्षिप्त रूप क्या है? देखिए संगणक, कंप्यूटर को हिंदी में संगणक कहते हैं, ठीक है, किसको? कंप्यूटर को हिंदी में संगणक कहते हैं, ये याद रखेंगे। अब बताएं, what is the short form of FTP in a computer और कंप्यूटर टर्मिनोलॉजी? ऑप्शन हैं आपके file transfer position, file transfer position, file transfer packet या फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। देखिए संगणक में जो एफटीपी होता है इसको बोलते हैं फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या बोलते हैं इसको? File transfer protocol. इस क्वेश्चन का right answer option number D हो जाएगा। Okay, option D is the right answer of this question. Friends अगला क्वेश्चन है आपके सामने, एक ऊष्माक्षेपी प्रतिक्रिया क्या होती है? बताएं, what is a, what is an exothermic reaction? Option है आपके, प्रतिक्रिया जिसमें ऊष्मा विमोचित होती है, प्रतिक्रिया जिसमें ऊष्मा अवशोषित होती है, प्रतिक्रिया जिसमें ना तो ऊष्मा विमोचित होती है और ना ही अवशोषित होती है, या इनमें से कोई नहीं। तो ऊष्माक्षेपी प्रतिक्रिया क्या होती है बताएं। देखिए ऐसी प्रक्रियाएं जिसमें ऊष्मा विमोचित हो जाती है इसको हम ऊष्माक्षेपी यानी कि एक्सोथर्मिक रिएक्शन बोलते हैं। तो प्रतिक्रिया जिसमें ऊष्मा विमोचित हो जाती है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर? चलिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका कि पीतल मिश्र धातु के मुख्य घटक कौन से हैं? What are the main components of brass alloy? तो पीतल क्या है? ये पीतल एक मिश्र धातु है। अब पीतल किसकी मिश्र धातु है ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है, ठीक है। आपके ऑप्शंस हैं तांबा और जस्ता, तांबा तथा शोणातु, तांबा जस्ता तथा निकल, या निक-, तांबा तथा निकिल। कमेंट करें। तो पीतल हमारी तांबा और जस्ता की मुख्य धातु होती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए। अब मिश्र धातु किनको बोलते हैं, एग्जाम में पूछता है। देखिए दो या दो से अधिक जो तत्व मिलकर एक नई सामग्री या नए तत्व का निर्माण करते हैं, नई धातु का निर्माण करते हैं, तो इसको हम मिश्र धातु कहते हैं, ठीक है। अब इसी प्रकार से पीतल किसकी मिश्र धातु है? तो तांबा और जस्ता की, ठीक है। तो इसमें जिनका आंसर ऑप्शन ए आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है? Which of the following is the national aquatic animal of India? Option है आपके मगरमच्छ, कछुआ, घड़ियाल या गंगा सूंस। बताएं कि भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, गंगा सूंस। अब गंगा सूंस जो है आप लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे, गंगा सूंस क्या है। देखिए जो गंगा डॉल्फिन होती है इसको ही गंगा सूंस कहते हैं, ठीक है। अब देखिए एक क्वेश्चन और आएगा कि गंगा सूंस की रक्षा के लिए जो है आ, ये जो डॉल्फिन अभ्यारण्य है कहाँ बनाया गया है। देखिए बिहार राज्य में, समझ लीजिए क्वेश्चन को। तो बिहार राज्य का एक जिला है भागलपुर, है, ठीक है। बिहार राज्य के भागलपुर जिले में जो विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन के नाम से एक अभ्यारण्य बनाया गया है गंगा डॉल्फिन को बचाने के लिए। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन डी चुना हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं फटाफट से अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान प्रत्येक मास के डैश दिन निःशुल्क जांच तथा अपेक्षित इलाज की सुविधा प्रदान करता है। तो बताएं, पहले, नवें, पंद्रहवें या तीसवें। तो सुरक्षित मातृत्व अभियान के तहत प्रत्येक मास के कौन से दिन को निःशुल्क जांच और इलाज की सुविधा दी जाती है? तो ये होता है प्रत्येक माह के तीसवें दिन, यानी कि मंथ के लास्ट में, ठीक है। प्रत्येक माह, एक सेकेंड, प्रत्येक माह के नवें दिन में, तीसवें नहीं, प्रत्येक माह के नवें दिन में जो है निःशुल्क स्वास्थ्य और अपेक्षित इलाज की सुविधा दी जाती है। Okay, option D is the right answer of this question. इसके अलावा एक क्वेश्चन और बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछेगा कि प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान की शुरुआत कब हुई? तो ये वर्ष 2016 में, तो वर्ष 2016 में प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान की शुरुआत हुई थी, ये याद रखेंगे आप लोग। क्लियर? चलिए अगला क्वेश्चन है कि जेबी डनलप ने किसका आविष्कार किया था? Good question. What was invented by JB Dunlop? Option है आपके हवाई जहाज, कार, रबर टायर या रबड़ के जूते। तो जेबी डनलप द्वारा किसका आविष्कार किया गया बताएं।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रबर के टायर। ठीक है, जो रबर टायर हैं देखे होंगे आप लोग, अभी भी मार्केट में आते हैं, जेबी टायर्स आते हैं, डनलप टायर्स आते हैं। ठीक है, तो जेबी डनलप ने ही रबड़ के टायर का आविष्कार किया था। ओके, इस क्वेश्चन में राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। इसके अलावा जो जेबी डनलप थे, इनका जन्म कहाँ हुआ था? स्कॉटलैंड में। ठीक है, और ये एक पशु चिकित्सक भी थे जेबी डनलप। तो इस क्वेश्चन में जिनका आंसर ऑप्शन सी आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए, राइट ब्रदर्स ने हवाई जहाज का आविष्कार किया था, या आप लोग जानते हैं। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है कि सचिन तेंदुलकर ने किस स्टेडियम में अपना सौवां अंतर्राष्ट्रीय शतक बनाया था? In which stadium did Sachin Tendulkar score his hundred international century? Option हैं आपके वानखेड़े स्टेडियम, शेर ए बांग्ला, शहीद चंद्र स्टेडियम या बाराबती स्टेडियम। तो सचिन तेंदुलकर ने किस स्टेडियम में अपना सौवां अंतर्राष्ट्रीय शतक बनाया था, बताएं।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, शेर ए बांग्ला। कहाँ पे? तो शेर ए बांग्ला स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर ने अपना सवा अंतर्राष्ट्रीय शतक बनाया था। Clear? Option B is the right answer of this question. चलिए फटाफट से देखते हैं साथियों अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक प्रसिद्ध गायक है? Who among the following is a famous singer? तो कौशल्या रेड्डी, मनजीत बावा, राजा रवि वर्मा या पंडित जसराज। तो कौन सा एक प्रसिद्ध गायक है बताएँ। वेरी गुड, बात करते हैं इस क्वेश्चन के राइट आंसर की। तो पंडित जसराज, आप लोग सुने होंगे नाम बहुत। तो पंडित जसराज जी का संबंध एक गायन से क्षेत्र से है, ठीक है। और ये जो है भारतीय शास्त्रीय गायकों में से एक है पंडित जसराज जी, ठीक है। अब आपसे पूछता है अगर कि पंडित जसराज जी का संबंध किस घराने से है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मेवाती घराना। ओके, तो पंडित जसराज जी का संबंध जो है मेवाती घराने से है। क्लियर? चलिए ले चलते हैं आपको अगले क्वेश्चन की तरफ। आप लोग क्लास को अपने शेयर करते रहें। फ्रेंड्स, मेरा नाम शिवम है और मैं आपके साथ में नया हूं, ठीक है। तो हमें आपके सपोर्ट की ज़रूरत है, आप हमको भी पसंद करें, सपोर्ट करें और जितना बेस्ट हो सकेगा वो हम आपको अपनी तरफ से देंगे। हर बेस्ट कंटेंट, बेस्ट एक्सप्लेनेशन आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। ओके, चलिए, तो मैं शिवम आपके सामने जो है नया हूँ, तो आप लोग भी क्लास को सपोर्ट करें। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, एक सेकेंड। चलिए प्रश्न है कि किस अभिनेत्री ने चौंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2017 से सम्मानित किया गया है? देखिए ये जो फिल्म पुरस्कार हैं, स्पोर्ट्स वाले क्वेश्चन हैं, ये आपके एग्जाम में बहुत आते हैं। अब वो कौन सी अभिनेत्री थी जिनको 2017 में चौंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? ऑप्शन हैं आपके सुरभि सी एम, तापसी पन्नू, तृषा कृष्णन या अनुष्का शेट्टी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, Surabhi P M. कौन सी? सॉरी, सुरभि सी एम। अब ये आपके लिए क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, हम आपके सामने नया क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखिए मैंने आपको पहले ही बताया है, जितना बेस्ट हो सकेगा मैं आपको अपनी तरफ से दूंगा, बस आप लोग हमें सपोर्ट करें, क्लास को सपोर्ट करें। आपसे पूछेगा 2021 में, ठीक है, 2021 में जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किनको मिला है? तो ये मनोज बाजपेयी को मिला है, ठीक है। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जो 2021 में किसको दिया गया था? तो ये कंगना रनौत को। ओके, आगे समझ में? चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन आपका है कि सचिन तेंदुलकर के आत्मकथा का क्या नाम है? What is the name of the autobiography of Sachin Tendulkar? Option है आपके Numbers to die, playing it my way, once upon a time या what is remembered. इनमें से बताएं कि सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा का नाम क्या है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है option B playing it my way. पूछता एग्जाम में कि प्लेइंग it my वे किसकी आत्मकथा है, तो ये सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा है। इसके अलावा एक क्वेश्चन और इस, इसमें इंपॉर्टेंट है, नवंबर्स टू डाई, ठीक है, नवंबर्स टू डाई किसकी आत्मकथा है, तो ये जो है याद रखेंगे आकाश चोपड़ा, ठीक है, इसके लेखक कौन है? आकाश चोपड़ा इसके लेखक है नवंबर्स टू डाई के। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसमें जिनका आंसर ऑप्शन बी आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत ने हाल ही में दोहरा कराधान परिहार समझौते में संशोधन करने के लिए तीसरा प्रोटोकॉल अधिसूचित किया है? With which of the following countries India has recently notified the third protocol to amend the double taxation avoidance agreement? Option है आपके चीन, वियतनाम, सिंगापुर या मलेशिया। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, सिंगापुर। अब इसमें जो आप पढ़ रहे हैं दोहरा कराधान परिहार समझौता, इसको डी टी ए ए बोलते हैं, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? देखिए इसका उद्देश्य है दोनों देशों द्वारा, ये किसके बीच में समझौता हुआ है, तो ये सिंगापुर देश, सिंगापुर और भारत के साथ में, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है दोनों देशों द्वारा अपने अपने करदाताओं को एक ही आय पर, ठीक है, दोनों देशों में दोहरे कर के भुगतान में संरक्षण प्रदान करना, ये दोहरा कराधान परिहार समझौते का उद्देश्य है। तो इसमें जिनका आंसर ऑप्शन सी आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। आपका अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स की मालदीव की मुद्रा क्या है? What is the currency of Maldives? टका, क्यात, रूफिया या नेगुलतुम? बताएं मालदीव की मुद्रा का नाम क्या है? वेरी गुड। तो मालदीव की मुद्रा का नाम है रूफिया।
इसके अलावा बांग्लादेश की मुद्रा का क्या नाम है? टका। बांग्लादेश की मुद्रा का नाम टका। क्यात, क्यात किस देश की मुद्रा है? तो क्यात म्यांमार देश की मुद्रा है, ठीक है। और ये नगुलगुम किसकी है? तो ये भूटान की मुद्रा है। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। मालदीव की मुद्रा रुपया, बांग्लादेश की टका, म्यांमार की क्यात और भूटान की नगुलतुम। आ रहा है समझ में? चलिए option C is the right answer. अगला प्रश्न है कि चारवाक दर्शन में चार पुरुषार्थों में से चरम लक्ष्य माना गया है। Which of the four purushartha is considered to be the best, to be the ultimate goal in Charvaka philosophy? तो धर्म, अर्थ, काम या मोक्ष। तो चरम लक्ष्य किसको माना गया है बताएँ। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, काम। किसको माना गया है? काम को। ऑप्शन सी जिनका भी आंसर आया हुआ है इस क्वेश्चन में, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का हम अगला प्रश्न। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि स्याद्वाद का संबंध किस दर्शन से है? तो स्याद्वाद का संबंध किस दर्शन से है? With which philosophy is Syadvad related? Option है आपके बौद्ध, जैन, सांख्य या वैशेषिक। बताएँ स्याद्वाद का संबंध किस देश से है, किस दर्शन से है? तो स्याद्वाद का जो संबंध है जैन धर्म से है, याद रखेंगे जैन धर्म से है। और इसको जो है अनेकतावाद या सप्तभंगी, अनेकतावाद या सप्तभंगी या अनेकतावाद या सप्तभंगी सिद्धांत भी कहा जाता है, ठीक है। तो अगर सप्तभंगी पूछते या, या अनेकतावाद पूछ ले तो कंफ्यूज मत होइएगा, जैन धर्म हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि सीखने के सिद्धांतों में पावलाव में पावलाव ने निम्न में से किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया है? सिंपल सा क्वेश्चन है, पावलाव द्वारा किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया है ये आपको बताना है। आपके ऑप्शंस हैं प्रबलन, सूझ या अंतर्दृष्टि, संबद्ध प्रक्रिया या क्रिया प्रसूत अधिगम। कमेंट करें। तो पावलाव कौन थे इनके बारे में पहले जानते हैं। तो पावलोव जो है एक रूसी फिजियोलॉजिस्ट थे। कौन? एक रूसी फिजियोलॉजिस्ट थे, यानी कि दर्शन शास्त्री थे, ठीक है। और इनको जो है 1904 में नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था, ठीक है। और इन्होंने संबद्ध प्रक्रिया पर अपना संबद्ध प्रक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन किया हुआ है। ओके, तो पावलाव ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? संबद्ध प्रक्रिया का। इनको नोबेल कब मिला? 1904 में।
ओके, इनका संबंध किस देश से था? रूस से। क्लियर? चलिए आप लोग क्लास को शेयर करते रहें फ्रेंड, जो लोग अभी आए हैं बता दें मैं आपका नया फ्रेंड, नया टीचर शिवम, ठीक है। तो आप लोग अपने क्लास को सपोर्ट करें, क्लास को शेयर करते रहें और जितना बेस्ट हो सकेगा वो हम आपको देंगे। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स आपके सामने है, सपनों के अध्ययन को क्या कहते हैं? What is the study of dreams called? Option है आपके ऑनियोलॉजी, ड्रीमन, एंथ्रोपोलॉजी या ऑडियोलॉजी। सपनों के अध्ययन को क्या बोलते हैं बताएं। सपनों के अध्ययन को ऑनियोलॉजी कहते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, सपनों के अध्ययन को ओनियोलॉजी कहते हैं। क्या बोलते हैं? Oniology. Very good, option A जिनका आंसर आया है, वेरी गुड। चलिए डियर फ्रेंड्स देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, मायोपिया किससे संबंधित है? What is myopia related to? Option है आपके निकट दृष्टि दोष, दूरदृष्टि दोष, रतौंधी या वर्णांधता। तो मायोपिया का संबंध किस जो है दोष से कि किस अंग से है बताएं। चलिए अंग से याद आ गया। आपसे पूछेगा मायोपिया का संबंध किस अंग से है? इसका अंग हमारे आंख से होता है, आई से, आंख से। अब मायोपिया किस दोष से संबंधित है? ठीक है, तो याद रखेंगे फ्रेंड्स जो मायोपिया हमारा है इसका संबंध निकट दृष्टि दोष से होता है। ठीक है, क्या होता है? निकट दृष्टि दोष से मायोपिया का संबंध होता है। ओके, अगर आपसे पूछे दूरदृष्टि दोष से किसका संबंध होता है, तो दूरदृष्टि दोष से हाइपर मायोपिया, ये हाइपर मायोपिया बोलते हैं उसको, हाइपर मायोपिया का संबंध दूरदृष्टि दोष से होता है। ओके, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 किसने जीता? Who won the Australian Open 2021? Option है आपके नोवाक जोकोविच, रोजर फेडरर, इवान डी या एंडी मर्फी। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 का खिताब किसके द्वारा जीता गया बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नोवाक जोकोविच। तो नोवाक जोकोविच ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 का खिताब जीता है। इसके अलावा इन्होंने अब तक 20, इन्होंने अब तक 20 ग्रैंड स्लैम जीते हुए हैं। ठीक है, चलिए option A is the right answer. अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि किस वर्ल्ड ग्रुप के पास एंटी यहाँ पे ब्लड होना चाहिए, ठीक है, किस ब्लड ग्रुप के साथ में, ठीक है, तो किस ब्लड ग्रुप के पास एंटीजन नहीं पाई जाती? Antigen is not found in which blood group. Option है आपके A blood group, O blood group, A plus blood group या बी ब्लड ग्रुप, बताएं।
तो ये होता है ओ ब्लड ग्रुप। ठीक है, तो ओ ब्लड ग्रुप के पास एंटीजन नहीं पाया जाता है। अब एंटीजन क्या होता है? देखिए, एंटीजन किसी जीव के शरीर में मौजूद वह गुण होता है जो रोगों से लड़ने में हमको शक्ति देता है, यानी कि एनर्जी देता है। ठीक है, उसको हम एंटीजन कहते हैं। ऑप्शन बी जिनका आंसर आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत की सबसे पुरानी पत्थर की संरचना कौन सी है? Which is the oldest stone structure of India. तो महास्थान, सारनाथ का स्तूप, सांची का स्तूप या अमरावती स्तूप। तो भारत की सबसे पुरानी पत्थर संरचना कौन सी है? तो सांची का स्तूप भारत की सबसे पुरानी पत्थर संरचना है। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। इसके अलावा सांची का स्तूप है कहाँ पे? तो ये एमपी मध्य प्रदेश राज्य में है, मध्य प्रदेश राज्य के रायसेन जिले में है। ठीक है, रायसेन जिले में है सांची का स्तूप। इसको बनाया, बनवाया किसने था सांची के स्तूप को? सम्राट अशोक ने। ओके, सम्राट अशोक द्वारा, जो कि मौर्य वंश के शासक थे, और इन्हीं के द्वारा सांची के स्तूप का निर्माण कराया गया था। ओके, चलिए तीसरी सदी ईसा पूर्व में। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि यूनाइटेड नेशन का मुख्यालय कहाँ है?
Where is the headquarter of United Nation? New York, Geneva, London या दिल्ली?
देखिए, जो यूनाइटेड नेशन है इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। इसके अलावा यूनाइटेड नेशन की स्थापना कब हुई? तो याद रखेंगे 24 अक्टूबर 1945 को। बहुत पूछता है, 24 अक्टूबर 1945 को यूएन की स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पे? न्यूयॉर्क में। ओके, वर्तमान में इसमें कितने देश शामिल हैं? एक सौ तिरानवे देश यूएन में शामिल हैं। ओके, चलिए फ्रेंड्स, आपका अगला और अंतिम क्वेश्चन है कि भारतीय कैंसर अनुसंधान संस्थान कहाँ है?
Where is the Indian cancer research
centre? Option है आपके पंजाब, लखनऊ, दिल्ली या हरियाणा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, हरियाणा। देखिए, हरियाणा के झज्जर में स्थित है भारतीय कैंसर अनुसंधान संस्थान और ये भारत का सबसे बड़ा कैंसर अनुसंधान है। ओके, अब इसकी स्थापना का जो प्रस्ताव है कब स्वीकृत किया गया था भारतीय कैंसर अनुसंधान संस्थान के? तो 26 दिसंबर 2013 को, 26 दिसंबर 2013 को इसके स्थापना का प्रस्ताव स्वीकार किया गया था। ओके, चलिए
चलिए फ्रेंड्स, तो आज की जो क्लास है इसमें हमारे इतने क्वेश्चंस हैं, तो आज की इस क्लास में इतना ही। तो आशा करेंगे सब लोग क्लास को काफ़ी अच्छे से पसंद किए होंगे। जिन भी लोगों ने क्लास को फ्रेंड्स अभी तक लाइक नहीं किया है, सब लोग क्लास को लाइक करें और क्लास को अपने शेयर करें, ठीक है। जो हमारा मोबाइल एप्लीकेशन है डियर Guruji ऑफिशियल, आप इसको प्ले स्टोर से जाके इंस्टॉल कर लें, ठीक है। इसमें आपको जो है टेस्ट सीरीज, ठीक है, वीडियो लेक्चर्स, कोर्सेज, सब कुछ आपको उसमें प्रोवाइड किया गया है। चलिए फ्रेंड्स, तो आज की इस क्लास में इतना ही। मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूँ फ्रेंड्स आपसे आपकी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सेफ रहें। Take care friends, bye bye.